कांग्रेस ने आज जगह जगह धरना प्रदर्शन कार्यक्रम आयोजित किया है। इसी के साथ हमारी किसान कांग्रेस की महिला प्रवक्ता हैं रश्मि चौधरी से, उनसे जानते हैं वो क्या कहना चाहेंगी।
देखिए, किसानों का क्योंकि बीजेपी गवर्नमेंट जो है कंप्लीट फेल्योर साबित हो रही है और जो हमारे किसान भाई हैं वो बेचारे त्राही त्राही कर रहे हैं और उनका ना तो मुआवजा है, बिजली के बिल, पानी का बिल, मतलब ये सब माफ़ होने चाहिए। क्योंकि इस समय जो है आर्थिक स्थिति इतनी ज़्यादा ख़राब है किसानों की कि किसान के दिल से पूछिएगा, किसान आत्महत्या करने पे तुल रहा है। किसान के घर में बच्चों की फ़ीस भरने के लिए पैसे नहीं हैं, जो ऑनलाइन पढ़ाई हो रही है स्कूल वाले प्रेशर दे रहे हैं उनके ऊपर में। तो इस समय किसान जो है, जो अन्नदाता कहा जाता है, वो ही किसान आज त्रस्त है। तो आप इस चीज़ से समझ सकते हैं कि बीजेपी गवर्नमेंट किस तरीके से फेलियर गवर्नमेंट साबित हो रही है।
देखते हैं कि जो कि किसान कांग्रेस की कमेटी के सदस्य हैं या पदाधिकारी हैं, वो रेगुलर धरना प्रदर्शन कार्यक्रम कर रहे हैं, फिर भी भाजपा सरकार के कानों तक ये आवाज़ नहीं पहुंच रही है, तो उसको लेकर आप धरना प्रदर्शन सीमित रहेंगे या उससे आगे भी कुछ करेंगे?
देखिए, हम धरना प्रदर्शन तक सीमित नहीं रहेंगे, हम सड़कों पे उतरेंगे और यदि सरकार नहीं सुनेगी तो मतलब कि जनता इस सरकार को हटाने का काम करेगी, क्योंकि जनता जनार्दन है, जनता जानती है। और जो किसान है, किसान जो है भारतवर्ष का, उत्तराखंड का अन्नदाता है। और जो हमारी किसान कांग्रेस है वो मतलब कि प्रतिदिन धरने प्रदर्शन और किसानों के हक की लड़ाई को लड़ने के लिए हम पूरा का पूरा मोर्चा संभाले हैं। और यदि हमें मतलब त्रिवेंद्र रावत के लिए हमें विधानसभा में जाके भी धरने प्रदर्शन करने पड़े, सड़कों पे उतरना पड़ा, तो किसान कांग्रेस बिल्कुल तैयार है इस चीज़ के लिए। हमारे प्रदेश अध्यक्ष सुशील राठी जी ने आह्वान किया है कि यदि किसानों की समस्याओं का समाधान नहीं किया जाएगा, और मैं यहाँ हरिद्वार से किसान प्रवक्ता भी हूँ, तो मैं पूरा का पूरा सरकार को हम आगाह कर रहे हैं कि या तो आप संभल जाओ और किसानों का मुआवजा माफ़ करिए, आप सॉरी मुआवजा दिलवाइए उनको, और उनका बिजली का बिल, पानी का बिल सब माफ़ कराइए उनका, और किसानों को राहत दीजिए। और यदि मान लो सपोज नहीं करते तो हम सड़कों पे उतरेंगे।
वो वहीं मैडम देखते हैं हम दूसरी तरफ आजकल दूसरा मामला भी गरमा रखा है। कांग्रेस भी इस मामले को लेकर बहुत धरना प्रदर्शन कार्यक्रम आयोजित कर रहे हैं। आज भी शहर में धरना प्रदर्शन कार्यक्रम आयोजित किया गया है कि जो भाजपा के विधायक है द्वारहाट के महेश नेगी, उनके ऊपर महिला का उत्पीड़न करने का आरोप लगाया जा रहा है, तो उस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, आज हम लोगों ने ज्ञापन भी दिया है एसडीएम महोदय को, और एसडीएम महोदय ने हमें आश्वासन भी दिया है कि बीजेपी गवर्नमेंट इतनी निर्लज्ज गवर्नमेंट साबित हो रही है कि इनके जो नेता हैं, इनके विधायक हैं, इनके मंत्री हैं, इस तरीके की हरकतें कर रहे हैं महिलाओं के लिए। और महिलाओं का तो भारतवर्ष में सम्मान किया जाता है, मातृशक्ति जो है उसी से ही ये लोग पैदा होते हैं जो ये मंत्री बनते हैं और ये जो मुख्यमंत्री बनते हैं। और मातृशक्ति के साथ ही ये इस तरीके की आ, मतलब इस तरीके की घटनाएँ कर रहे हैं और हमारी महेश नेगी जो हैं, विधायक हैं, उसके लिए आज हमने ज्ञापन दिया है और हमने पूरा का पूरा बोला है कि यदि इनको अरेस्ट नहीं करेगी त्रिवेंद्र सरकार तो हम बिल्कुल सड़कों पे उतरेंगे और महिला को न्याय दिलाएँगे, क्योंकि कांग्रेस पार्टी जो है वो हर समुदाय को साथ लेके चलती है, उनका ये कल्चर है हमारी कांग्रेस पार्टी का, तो हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई को लेके। अब ये लोग क्या प्रचार करते हैं कि कांग्रेस तो मुसलमानों के साथ ही है, ऐसा नहीं है, हम हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सबके साथ हैं। अब आज हमारी महिला के साथ में जो घटना घटी है महेश नेगी ने, और वो साफ झूठ बोल रहे हैं और उनकी पत्नी भी उसमें इंक्लूड हैं, एक मातृशक्ति है वो भी, कि वो भी इंक्लूड हैं कि नहीं ये तो मतलब पैसे मांगने के लिए इस तरीके का कर रहा है कि कोई लड़की ऐसे कर सकती कि पेट में बच्चा पैदा हुआ है और वो कह रही है कि डीएनए टेस्ट कराइए। जैसे कि कभी आ, मैं बताती हूँ आपको आपके चैनल के माध्यम से कि एनडी तिवारी जी के माध्यम से कितना टाइम मतलब कि कोर्ट में केस चलते रहे थे और उसके बाद ये चीज़ क्लियर हुई थी कि जो रोहित शेखर थे वो आ, मतलब कि एनडी तिवारी जी के बेटे थे। तो इसी तरीके से यदि एनडीए इसका मतलब डीएनए टेस्ट जो होगा इसका बच्ची का, तो इससे क्लियर हो जाएगा कि महेश नेगी की बेटी है और दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। तो सरकार इस तरफ कदम नहीं उठाएगी तो हम धरना प्रदर्शन करेंगे, घेराव करेंगे हम। अभी तो डिस्टेंस मेंटेन चल रहा है कि 15-20 लोगों से ज़्यादा हम इकट्ठे नहीं हो सकते, उसमें भी दूरी बना बना के, क्योंकि कांग्रेस यदि कुछ करती है तो इनको ये लगता है कि पता नहीं क्या हो रहा है, और यदि ये लोग 100 लोग भी इकट्ठे हो जाते हैं तो इनके लिए कोई मुकदमा नहीं होता है, और यदि कांग्रेस कुछ भी करती है तो उसके लिए मुकदमे कर देते हैं, कभी कुछ करने लगते हैं। तो मतलब कांग्रेस बिल्कुल चुप बैठने वाली नहीं है, क्योंकि इंटरनेशनल पार्टी है और हम सड़कों पे उतरेंगे बिल्कुल।
कि आप महिला आयोग की सदस्य भी हैं, तो उस तरह से क्या हेल्प की जा रही है उस महिला के लिए?
देखिए, उस महिला को हमने कम्प्लीटली हमारा पूरा कांग्रेस पार्टी हमारे आ, मतलब मैं महिलाओं की एज ए मेंबर हूँ, तो मतलब उसके तहत हम उसको पूरा का पूरा सपोर्ट करा रहे हैं। और कोर्ट में भी यदि हमारी ज़रूरत पड़ेगी तो पूरा का पूरा कांग्रेस, पूरा मतलब जो महिला आयोग है वो पूरा का पूरा उस महिला के साथ में है, क्योंकि हमारा महिला आयोग बनता ही इसलिए है कि किसी भी महिला का यदि उत्पीड़न होता है, घरेलू हिंसा होती है या बाहरी हिंसा होती है या किसी भी तरीके का उत्पीड़न होता है, तो महिलाओं को राहत दिलाते हैं। तो कम्प्लीटली जो भी महिला उनको पूरा का पूरा न्याय, महिला को पूरा का पूरा न्याय दिलवाएंगे जो भी महिला हैं वो, क्योंकि हमारे उत्तराखंड सरकार की ओर से महिला आयोग बनता है। महिलाओं का कहीं भी उत्पीड़न होगा, महिला के साथ कहीं पे भी कोई भी हिंसा होती है, चाहे वो बलात्कार की हिंसा है, चाहे घरेलू हिंसा है, चाहे बाहरी हिंसा है, चाहे पारिवारिक हिंसा है, कम्प्लीटली महिला आयोग उसको न्याय दिलवाता है। तो हम कम्प्लीटली मैं उसको न्याय दिलवाने में पूरा का पूरा सहयोग करूँगी।
तो देखिए जिस तरह से रश्मि चौधरी जी जो हैं हमारी कांग्रेस की नेत्री हैं, इन्होंने बताया कि एक तो जो महिला के साथ जो उत्पीड़न भाजपा के विधायक द्वारा किया गया है उसका डीएनए टेस्ट होना चाहिए, साथ ही उसकी गिरफ्तारी होनी चाहिए और वह उनके साथ खड़ी है, उनके परिवार के साथ खड़ी है, उस पीड़ित महिला के परिवार के साथ खड़ी है।